नमस्कार, सुर्खियों के बाद खबरें विस्तार से। आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। मध्य प्रदेश पर पूरी नजर बनी हुई है, लेकिन इस वक्त छत्तीसगढ़ का एक बड़ा अपडेट आपको दे दें। amit shah छत्तीसगढ़ के दौरे पर आएंगे। raman singh के नामांकन में वो शामिल होंगे। सोलह अक्टूबर को रायपुर आएंगे amit shah. ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर रायपुर पहुंचेंगे। दोपहर बारह बजे बारह बजकर बीस मिनट पर उनके राजनांदगांव पहुंचने का कार्यक्रम है। डॉक्टर raman singh पूर्व मुख्यमंत्री राजनांदगांव से प्रत्याशी बनाए गए हैं। वो नामांकन दाखिले के लिए जाएंगे और उनके नामांकन दाखिले की रैली में, डॉक्टर raman singh के नामांकन दाखिले की रैली में केंद्रीय गृह मंत्री amit shah शामिल होंगे। इधर आदर्श आचार संहिता लागू होते ही पुलिस ने अवैध गतिविधियों पर कार्रवाई तेज कर दी है। इसी के तहत पन्ना जिले के अजयगढ़ थाना प्रभारी राम हर्ष सोनकर को मुखबिर से यह सूचना मिली कि एक शख्स भुंडा में खेत पर बने मकान में अवैध शस्त्र बनाने की फैक्ट्री चला रहा है। घेराबंदी कर दबिश दी गई। अवैध हथियारों का जखीरा बरामद किया गया। दो व्यक्ति अवैध हथियार बना रहे थे। कुछ बंदूकें बनी हुई थी, कुछ अधूरी थी। छह देसी बंदूकें, एक तीन सौ पंद्रह बोर का कट्टा, आधे बने हुए हथियार, हथियार बनाने का सामान ये जब्त कर लिया गया है। दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है।
बंदूकें हैं, एक कट्टा है पंद्रह बोर का, तीन सौ पंद्रह बोर का, और एक अधबना कट्टा है, और ये बारूद है, पोटास है, और ये सारे रिंच पाना, रुकना, वसला, रमदा, ये बनाने का सामग्री जो है मिली, तो हमने मौके पर जब्त किया और जब्त करके कार्रवाई किया।
उज्जैन के जीवाजीगंज थाना इलाके में उस समय हाहाकार मच गया जब रुई और लकड़ी के गोदाम में आग लग गई। आसपास रहने वाले लोगों ने धुआं उठता देखा तो वहां पहुंचे, लेकिन तब तक आग विकराल रूप ले चुकी थी। लोगों ने जीवाजीगंज पुलिस को सूचना दी। तत्काल फायर ब्रिगेड बुलवाई गई। फायर फाइटर्स ने आग पर काबू पाने का प्रयास किया, लेकिन आग की लपटें इतनी तेज थीं कि कड़ी मशक्कत करनी पड़ी। इस दौरान आग बुझाने में दो दर्जन दमकल लगानी पड़ी। आखिरकार आग पर काबू पाया जा सका। गनीमत ये रही कि कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ, किसी जनहानि की खबर नहीं है।
ये अफजल कुरैशी जी हैं, उनका रुई का गोदाम था और गोदाम से सटके ही कुछ बिल्डिंग घनी बस्तियां भी थी, तो घनी बस्तियों में कुछ लकड़ियां वगैरह रखी हुई थी, जिस कारण से रुई और लकड़ी के मिश्रण से आग बढ़ गई थी, जिसको हमने मौके पर रिस्पॉन्ड कर कर फायर ब्रिगेड की मदद से और सभी स्थानीय लोगों की मदद से बुझा दिया गया।
सर, कितनी दमकल लगी है और क्या व्यवस्था है?
लगभग छः से सात गाड़ियां दमकल की हमने द्वारा बुलाई गई थी और सभी के प्रयास से लगभग अभी कंट्रोल में है।
ये हमारा भाई अफजल कुरैशी है, उसका लकड़ी और वो रखी हुई थी यहाँ पे, तो ये रुई में आग लगी, उस वजह से उसके चक्कर में वो लकड़ी जल चुकी है।
कि, किस कारण लगी आग, कुछ पता चल?
ये इसका आग का पता नहीं कुछ भी।
ये हर साल आग लगती है तो सुरक्षा के कोई इंतजाम रहे थे?
आप ये तो परेशान सोचना चाहिए ना कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं, अब पता नहीं फॉल्ट किस तरीके कैसे हुआ।
इधर बालाघाट में एक ई बाइक में आग लग गई। घर के सामने खड़ी ई बाइक अचानक से धू धू कर जलने लगी और पूरी तरह से जलकर खाक हो गई। आग लगने की वजह साफ नहीं हो पाई है। घटना लाल बर्रा इलाके की है। इधर जबलपुर पहुंचे bjp के प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा भड़क गए। मीडिया ने जब उनसे नारायण त्रिपाठी के पार्टी छोड़ने को लेकर सवाल पूछा तो गुस्से में शर्मा ने मीडिया से ही सवाल कर लिया, कौन नारायण त्रिपाठी, कोई नाराजगी नहीं। उन्होंने ये भी कहा कि प्रदेश में bjp का हर कार्यकर्ता संगठन के रूप में काम कर रहा है। विधानसभा चुनाव में bjp पूर्ण बहुमत से सरकार बनाएगी। वहीं कांग्रेस और प्रियंका गांधी पर जमकर प्रहार किए। उन्होंने कहा कि पहले ये बताएं कि सनातन को नकारने वाले, सनातन को एड्स बोलने वाले प्रियंका के भाई और कांग्रेस के सहयोगियों का क्या किया। दो हज़ार अठारह में जब कांग्रेस की सरकार थी तब किसानों से कर्ज माफी का झूठा झूठ बोला, डिफॉल्टर बनाया। बाद में bjp ने बाईस सौ करोड़ रुपए जमा करके किसानों को नॉन डिफॉल्टर किया। बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता देने का वादा हुआ, उस वादे का क्या हुआ।
कर रहे हो? कोई नारायण त्रिपाठी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी है, पद्धति से काम करती है और भारतीय जनता पार्टी के अंदर अपनी व्यवस्था में हम काम करते हैं। इतना बड़ा दल है, इसलिए कोई नाराजगी नहीं। भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता ताकत के साथ मैदान में उतरा है। इस बार प्रचंड बहुमत की सरकार बना करके ऐसी बातें करने वालों को भी जवाब अब गहराई के साथ देना।
इधर सीएम शिवराज ने एक बार फिर कांग्रेस पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि कांग्रेस और कमलनाथ गरीब विरोधी, महिला विरोधी और आदिवासी विरोधी हैं। उन्होंने कहा कि प्रियंका और कमलनाथ सुन लें, हम आदिवासी भाई बहनों को सम्मान देंगे। कांग्रेस ने कभी आदिवासियों को सम्मान नहीं दिया।
कांग्रेस ने हमेशा आदिवासियों को अपमानित करने का ही काम किया है।
ये कांग्रेस थी जिसने कभी आदिवासी जननायकों को सम्मान नहीं दिया। टंट्या मामा हो, भीमा नायक हो, रघुनाथ शाह हो, शंकर शाह हो, रानी दुर्गावती हो, बिरसा भगवान हो, हम स्मारक बना रहे हैं। कांग्रेस ने केवल अपने नेताओं के एक खानदान के स्मारक बनाए, क्योंकि हमारे दिल में आदिवासी और गरीब भाई बहन, तेंदुपत्ता तोड़ने वाले भाई और बहनों के लिए जगह है। इनने तो अब लाडली बहना योजना भी बंद करने की तैयारी कर दी, ऐसा लग रहा है मुझे। ट्वीट किए जा रहे हैं, मामा चुपके से पैसा डालेगा, हाँ डालूंगा। ऑन गोइंग स्कीम है, कोई चलती हुई योजना बंद नहीं की जा सकती। लाडली बहना योजना एक करोड़ बत्तीस लाख बहनों का भाग्य है, खुशहाली है, जिंदगी है। पैसे डलेंगे, आपको तकलीफ क्यों हो रही?
इधर कांग्रेस को लेकर यह कहा जा रहा है कि एमपी में कल नवरात्र पर प्रत्याशियों की पहली लिस्ट कांग्रेस की तरफ से जारी की जा सकती है। पहली लिस्ट में चालीस से ज्यादा कैंडिडेट्स के नाम होंगे। दिल्ली में उम्मीदवारों के नाम पर चर्चा हुई। इससे पहले भी कांग्रेस ने साफ कर दिया था कि पितृपक्ष के बाद ही कांग्रेस प्रत्याशियों के नाम का ऐलान करेगी। तो नवरात्र के पहले दिन लिस्ट आएगी और कल यह माना जा रहा है कि कांग्रेस की लिस्ट जारी की जा सकती है, न सिर्फ मध्य प्रदेश बल्कि छत्तीसगढ़ और राजस्थान। तो लिस्ट है तैयार, बस आने का इंतजार। स्थितियां ये हैं, साठ से ज्यादा मध्य प्रदेश के साठ से ज्यादा कैंडिडेट्स के नाम इसमें हो सकते हैं। दिल्ली में उम्मीदवारों के नाम पर चर्चा हुई है और उससे पहले कांग्रेस ने साफ कर दिया था पितृपक्ष के बाद कांग्रेस अपने प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर देगी। खबर भोपाल से, जहां पार्टी में बढ़ते विरोध पर bjp के प्रवक्ता राजपाल सिसोदिया ने सफाई दी। उन्होंने कहा कि bjp लोकतांत्रिक पार्टी है, यहां हर कार्यकर्ता को अपनी बात नेतृत्व से कहने का अधिकार है। bjp में कार्यकर्ताओं द्वारा मिले फीडबैक के आधार पर प्रत्याशियों का चयन होता है। कांग्रेस मीडिया सेल के उपाध्यक्ष अवनीश बुंदेला ने bjp पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि bjp के प्रत्याशियों का हर जगह विरोध हो रहा है। खुद को सबसे अनुशासित कहने वाली पार्टी में ये क्या हो रहा है।
देखिए, उम्मीदवार तय होने के पहले भारतीय जनता पार्टी में हर कार्यकर्ता को अपनी बात उचित माध्यम से उचित व्यक्ति के समक्ष, अपने नेतृत्व के समक्ष रखने का अधिकार प्राप्त है।
और उस अधिकार का उपयोग करने का काम लोग कर रहे हैं। निश्चित तौर पर हमारी पार्टी के कार्यकर्ता अपने अपने क्षेत्र की अपनी मांग के साथ में, अपनी पसंद के साथ में हमारे नेतृत्व से मिलने का काम कर रहे हैं, पर ये अनुशासित तरीके से वो मिलने का काम कर रहे हैं। मर्यादा में रहकर उचित स्थान पर बात रखना कोई गलत नहीं है।
मैं तो कहता हूं जो पार्टी अपने आप को बड़ी आ, कहते हैं ना स्वच्छता की राजनीति का दम भरती है, वो पार्टी कार्रवाई करे, हिम्मत है तो कार्रवाई करे। बाकी हाँ, किसी को भी टिकट दे दें, पृथ्वीपुर की जनता ने इस बार मन बनाया, इस बार कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी को ही वो बड़े लंबे मार्जिन से जिताएंगे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी ने वहाँ सच्ची राम भगवान की, राजा राम की सेवा की है। तो आप देखिए कांग्रेस को ही मौका मिलेगा और कांग्रेस का प्रत्याशी ही जीतेगा।
सीधी जिले में आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन का मामला सामने आया है। स्वास्थ्य विभाग के एम्बुलेंस वाहनों में सरकारी योजनाओं के पोस्टर अब तक हटे नहीं हैं। इनमें प्रधानमंत्री मोदी और मुख्यमंत्री की फोटो लगी है। इसके अलावा सीधी जिला अस्पताल समेत जो बाहरी स्वास्थ्य केंद्र के एम्बुलेंस वाहन हैं उनमें भी पोस्टर्स लगे हुए हैं। सांसद सीधी की जो सांसद है रीति पाठक, उनके वाहन से नेम प्लेट भी नहीं हटाई गई है। वाहन सड़कों पर सरपट दौड़ रहा है। खबर छतरपुर से, कांग्रेस पर आचार संहिता उल्लंघन के आरोप लगे हैं। bjp उम्मीदवार ललिता यादव ने कांग्रेस के जो विधायक हैं और सीट से जो प्रबल दावेदार हैं आलोक चतुर्वेदी, उन पर गंभीर आरोप लगाए हैं। ललिता यादव ने कहा कि कांग्रेस विधायक चुनाव की घोषणा होने के बाद भी लगातार लोगों को पैसे, कपड़े और महिलाओं को सिलाई मशीन बांटकर प्रलोभन दे रहे हैं, ये उल्लंघन है। कांग्रेस विधायक आलोक चतुर्वेदी का कहना है कि अभी पार्टी के घोषित उम्मीदवार ही वो नहीं है, तो आचार संहिता उल्लंघन का प्रश्न ही नहीं उठता है।
चल रहा था कि गांव-गांव में लड़कियों को भेज के मशीन बांटने का और ट्रेनिंग देने का काम कर किया जा रहा है। इनके द्वारा एक लिस्ट बनाई जा रही है जो आचार संहिता का उल्लंघन है। प्रलोभन देने के लिए एक महीना से लगातार प्रलोभन दे रहे हैं हमारे वोटरों को।
चुनाव आचार संहिता का मतलब ये नहीं है। अभी दूसरी बात ये कहूँ तो मैं तो अभी प्रत्याशी घोषित भी नहीं हुआ हूँ। रहा सवाल भाजपा प्रत्याशी या ललिता यादव जी का कहना है कि मैं डरा हुआ हूँ, मैं भय है मुझको, तो मैं रत्ती भर भयभीत नहीं हूँ, ना डरा हुआ हूँ।
अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र का उद्घाटन समारोह मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में आयोजित किया गया। इस मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने राजनीति, खेल और मनोरंजन जगत के सितारों को संबोधित किया। एक सौ इकतालीसवें आई ओ सी सत्र में पीएम मोदी ने कहा कि यहां आयोजित किया जा रहा यह सत्र हमारे लिए गर्व की बात है। मैं टीम भारत को उनकी ऐतिहासिक जीत के लिए बधाई भी देता हूं। उनके ऐसा कहते ही कन्वेंशन सेंटर में तालियां बज उठी। उन्होंने आगे कहा कि भारत भारत में आई ओ सी का सत्र चालीस साल बाद हो रहा है। ये पंद्रह से सत्रह अक्टूबर के बीच आयोजित होना है। यही नहीं, दो हज़ार छत्तीस में ओलंपिक के लिए भारत अपना दावा पेश करेगा और इसके लिए वो कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे, ये बात उन्होंने कही।
ये एक सौ चालीस करोड़ भारतीयों का बरसों पुराना सपना है, उनकी आकांक्षा है। इस सपने को अब हम आप सबके सहयोग से पूरा करना चाहते हैं और दो हज़ार छत्तीस ओलंपिक से भी पहले भारत साल दो हज़ार उनतीस में होने जा रहे यूथ ओलंपिक्स की मेजबानी करने को भी इच्छुक है। मुझे विश्वास है भारत को आई ओ सी का निरंतर सहयोग मिलता रहेगा। फ्रेंड, स्पोर्ट्स सिर्फ मेडल जीतने का नहीं बल्कि दिलों को जीतने का माध्यम है।
और इस मौके पर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सदस्य नीता अंबानी ने कहा कि चालीस साल के बाद भारत में और पहली बार मुंबई में इस ऐतिहासिक आई ओ सी सत्र की मेजबानी करना हमारे लिए अत्यंत सम्मान की बात है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री, हम बेहद खुशी से भरे हुए हैं कि आप हमारे साथ शामिल हुए हैं। आप दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के नेता हैं, नए भारत के वास्तुकार हैं। खेलों के लिए आपके समर्थन ने भारत में इस सत्र को वास्तविकता बना दिया है।
We are filled with immense joy and gratitude that you have joined us today. You are the leader of the world's largest democracy, architect of New India. Your support to sport has made this session in India a reality.
I O C President Mister Thomas Bach, members and delegates of the I O C from over eighty countries, and friends of the Olympic movement. It is an absolute honor for us to host this historic I O C session in India after forty years. In our culture, we say, Atithi Devo Bhava. It means our guest is God. You all have arrived in India at an auspicious time on the eve of Navratri, a vibrant Hindu festival celebrated with song, dance, and festivity that signifies the triumph of good over evil. My dear friends and colleagues, in this meeting of the I O C, I see the confluence of two wonderful forces. One is the Olympic movement, which unites humanity and transcends all national, racial, religious, and linguistic barriers. The other is India, the world's largest democracy, as the host of this meeting. The mantra and motto of our five thousand year old civilization is Vasudhaiva Kutumbakam, which our Prime Minister declared as the theme at India's presidency of the G twenty summit last month. It means the entire world is one family. Today, more than ever, our world needs to reunite in fraternity and solidarity. This cannot happen on battlefields. It can only happen on sports fields.
इधर वर्ल्ड कप में भारत की पाकिस्तान पर शानदार जीत पर केंद्रीय गृह मंत्री amit shah ने बधाई दी है। सोशल नेटवर्किंग साइट एक्स पर अपने बधाई संदेश में उन्होंने लिखा कि शानदार जीत के लिए हमारी क्रिकेट टीम को तालियों की गड़गड़ाहट के साथ बधाई। भारतीय टीम ने वर्ल्ड क्रिकेट वर्ल्ड कप में पाकिस्तान के खिलाफ अपनी जीत का सिलसिला बरकरार रखा। आप सभी ने दिखाया कि एक सामान्य लक्ष्य को टीम वर्क के साथ हासिल किया जा सकता है और हमारे देश के लिए यह गौरव की बात है। विश्व कप दो हज़ार तेईस जीतने की दिशा में आपके प्रयास के लिए मेरी शुभकामनाएं। खबर अनूपपुर से, यहां के बिजुरी रेलवे में तैनात करीब दो सौ लोको पायलट की पत्नियां पहुंच गईं और अधिकारियों से मदद की गुहार लगाई। लोको पायलट की पत्नियों का कहना है कि उनके पतियों को सात से दस दिन के लिए ड्यूटी पर पेंड्रा भेज दिया जाता है। वो घर में अकेली हो जाती हैं, काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। उनका कहना है कि पहले सिर्फ चौबीस से छत्तीस घंटे की ड्यूटी कराई जाती थी, अब इसे बढ़ा दिया गया है। अधिकारियों ने इस विषय पर कुछ भी कहने से इनकार कर दिया।
यहाँ हम लोग ये पता नहीं कैसी ये लोग स्कीम निकाले हैं कि छः छः दिन का ट्रिप है पेंड्रा जाने का। और पहले तो ऐसा कुछ नहीं था, पहले लोको पायलट्स को भेजा जाता था, ये लोग चौबीस घंटे या फिर ज़्यादा से ज़्यादा छत्तीस घंटे में वापस आ जाते थे। लेकिन अभी छः दिन जा करके वहाँ रह के ड्यूटी करना है।
मतलब
मांग यही है कि आप जैसे पहले ड्यूटी करवा रहे थे आप वैसे ही प्रोसेस चालू रखिए।
अगर
ये ये छः दिन का, क्योंकि हम परिवार से दूर ऑलरेडी रह रहे हैं और आप फिर हम लोगों से दूर पति लोगों को भेजोगे, फिर हमारे बच्चों को हमें कौन देखेगा यहाँ पे कुछ होगा तो।
अगर
यहाँ जितने भी हम लोग लेडीज दिखाई दे रहे हैं सब लोको पायलट की वाइफ हैं। यहाँ बस पेंड्रा ट्रिप मतलब एक अभी स्टार्ट हुआ है जो छह दिन के लिए मतलब भेज दिया जा रहा है। हम लोग चाह रहे हैं कि जैसे पहले ड्यूटी चलती थी वैसे ही चले, छह दिन के लिए चले जा रहे हैं। यहाँ पर समस्या हम लोग को हो जा रही है, बच्चे लोग को लेकर रहते हैं, तबीयत खराब हो जा रही है, हम लोग किसके।
बिजरी रेलवे स्टेशन पर खड़े हैं। यहाँ पर काफ़ी महिला पीछे देख रही हैं। ये महिला इनके हस्बैंडों को, इनके पतियों को जो यहाँ चालक के पद पर पदस्थ है, जो ड्राइवर होते हैं उस पद पर पदस्थ है, इनके हस्बैंडों को बाहर बाहर भेज दिया जाता है करीब एक एक सप्ताह दो दो सप्ताह के लिए। इन महिलाओं के द्वारा बताया जा रहा है कि हमें समस्या होती है और हमारे हस्बैंड समस्या पर नहीं पहुंच पाते, हमें काफ़ी प्रॉब्लम होती है। जब इस विषय पर अधिकारी से भी बात की, उन्होंने अधिकारी भी सिर्फ गोल गोल घुमाने के अलावा उन्होंने कुछ नहीं किया। हम भी अधिकारी से बात करने की कोशिश की, लक्ष्मण प्रसाद जी से, उन्होंने भी सिर्फ इस मुद्दे से बचते हुए दिखे। उन्होंने इस समस्या पर ध्यान तो नहीं दिया, सिर्फ वो बचता हुआ दिखे, वो पूरी तरीके से गोलमोल जवाब देते रहे।
खबर अशोकनगर से, जहां आग पर काबू काबू नहीं पाया जा सका। अट्ठाईस घंटे बाद भी आग का तांडव लगातार जारी है। अट्ठाईस घंटे बाद भी आग पर काबू पूरी तरह नहीं पाया जा सका। तलघर में रखे टायरों में आग लगी थी। बारह से ज्यादा दमकल मौके पर मौजूद हैं, प्रशासनिक अधिकारी हैं, पुलिस का महकमा है। एक व्यक्ति के लापता होने की भी सूचना है। देहात थाना इलाके के बाईपास रोड पर आनंद टायर फैक्ट्री की यह घटना है। अशोकनगर का यह पूरा मामला, कल से लगातार आग लगी हुई, अट्ठाईस घंटे बाद भी आग पर काबू नहीं। टायरों में आग लगी हुई है, पूरी तरह अभी भी ये काबू में नहीं आई है। एक व्यक्ति के लापता होने की भी जानकारी है।
नंद किशोर श्रीवास्तव और पप्पू भाई साहब, वो हम वहाँ बैठे थे जब, तो हम सब बाथरूम की जाने की बोल के गए थे और मेरा फ़ोन आ गया था, तो मैं एक साइड हो गया था, मैं उनसे बात करने लगा। उसी दौरान ये घटनाक्रम हुआ और धुआं और आग की जो धुंध छाई ना, उसमें कोई किसी को नहीं देख पाया। अब सब अपने अपने वहाँ में दौड़ गए इधर उधर।
तो पाठक जी क्या माने कि उनका आ, मिलना या गुमशुदगी जो है जो मानी जा रही है वो क्या क्या मान सकते हैं अपन फिर?
मैं इस बारे में कोई सौ प्रतिशत कोई कमेंट नहीं कर सकता। या तो बॉडी मिले या भी मिले।
खरगोन में महापर्व नवरात्र की तैयारी की जा रही है। पूजा समिति ने आचार संहिता का पालन करते हुए मूर्ति स्थापना और पंडाल की तैयारी व्यापक स्तर पर की है। शहर के ज्योतिनगर महादेव मंदिर परिसर में मूर्ति स्थापना के लिए तैयार है। करीब दस हजार स्क्वायर फीट परिसर में इकतालीस फीट के भव्य पंडाल में इक्कीस फीट सिंहासन पर शक्ति की प्रतीक मां दुर्गा की मूर्ति स्थापित की जाएगी। नवरात्र में गरबा को लेकर लोगों में अलग उत्साह यहां देखने को मिलता है।
नवरात्रि के त्यौहार को लेकर व्यापक स्तर पर तैयारी की जा रही है। भव्य पंडाल बनाया जा रहा है। लगे आ, नवरात्रि के त्यौहार को लेकर व्यापक स्तर पर तैयारी की जा रही है। भव्य पंडाल बनाया जा रहा है। लगे आ, स्तर पर तैयारियां की जा रही है। लोग इस बार जो है नवरात्रि के प्रकार के त्यौहार को लेकर लोगों में काफ़ी उत्साह है। व्यापक स्तर पर तैयारी की जा रही है। जो ज्योति नगर है, यहाँ पर विशेष रूप से नौ दिनों तक गरबे का आयोजन भी किया जाएगा, विशेष गरबों का आयोजन किया जाएगा। और ख़ास बात है कि इसको सुरक्षा को लेकर भी विशेष इंतजाम किया जा रहा है। पूरे जो परिसर है, इस परिसर को सी सी टी वी कैमरे यहाँ पे लगा दिए गए हैं कि जिससे सुरक्षा को लेकर व्यापक इंतजाम किया जा रहा है। हमारे साथ ज्योति नगर जो आयोजन समिति है उनके अध्यक्ष भी मौजूद है। किस प्रकार की तैयारी है, कितना उत्साह है?
ये उत्साह बहुत भरपूर है, क्योंकि पूरे वर्ष भर हमारे यहाँ महिलाओं, बच्चों और सभी कार्यकर्ताओं को इसी दिन का इंतज़ार रहता है। इसलिए तीन सौ चौंसठ दिन जो तैयारी होती है, तीन सौ पैंसठ दिन वो दिखती है हमारे हर कार्य में भी, गरबों में भी, सभी में दिखती है।
अच्छा, तो कितना बड़ा पंडाल रहेगा, क्या आप तैयारियां हैं इसको?
इस बार हमारा इकतालीस फीट का पंडाल है और जो माता की मूर्ति है वो एक अद्भुत रूप में हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं। उसमें इक्कीस फीट का सिंहासन रहेगा और बहुत सुंदर।
अच्छा, तो नौ दिनों तक किस प्रकार का आयोजन रहेगा?
नौ दिन प्रत्येक दिन अलग अलग तरीके के आयोजन होंगे। किसी दिन राजस्थानी गरबा होगा, किसी दिन चरी गरबा होगा, किसी दिन शिव जी नंदी की सवारी लेके आएंगे, एक दिन महाकाली का आगमन होगा, एक दिन शिवाजी का आगमन होगा। पूरे दिन नौ दिन मतलब जो भी आएंगे दर्शक उनको पिछले दिन से अलग ही प्रस्तुति दिखाई देगी।
मतलब नौ दिन अलग अलग प्रकार के गरबे होंगे। बच्चियां भी यहाँ हमारे साथ मौजूद है जो विशेष रूप से गरबे की तैयारी कर रही हैं। बेटा, किस प्रकार की तैयारी चल रही है आपकी?
हम पंद्रह दिनों से लगातार हमारी गरबे की तैयारी जारी कर रहे हैं। हम दिन में तीन से चार घंटे हमारे टाइम निकाल के हम गरबे की तैयारी करते हैं और रोज़ नए नए गरबे सीखते हैं और नौ दिन तक हम हमारी अलग अलग प्रस्तुतियाँ दे के भक्तों को लुभाएंगे और उनका आनंदित करेंगे। हमारी नौ दिन से जारी है, पंद्रह दिन से प्रैक्टिस जारी है और हम अच्छे से अच्छा करने की कोशिश करेंगे।
हाँ, तो कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि जो जो तैयारी चल रही है, आप मेरे पीछे देख सकते हैं किसी तरफ की तैयारी, भव्य पंडाल बनाया जा रहा है। और कुल यहाँ पर जो है आ, इस बार नवरात्रि के पर्व में भले ही चुनाव है, आचार संहिता लगी है, लेकिन लोगों में विशेषकर आयोजन समिति और जो यहाँ के रहवासी हैं उनमें उत्साह की कहीं भी कोई कमी नहीं देखी जा रही। आशुतोष पुरोहित, news eighteen, Khargone.